Hello friends, good evening. मैं Deepak Sahu CGPSC HANDWRITTENNOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम सत्ताईसवें दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं, तो सभी अपना नोट्स निकाल लीजिए जो आप लिखे हैं उसको, और साथ ही साथ चेक करते जाइए। आपका नेक्स्ट मेगा टेस्ट शनिवार को तीन तारीख को है, तो सभी तैयार रहिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको कितना प्रश्न दिया जाए। कुछ छात्र बीस प्रश्न में सहमति अपना व्यक्त कर रहे हैं कि ठीक है। आप सभी भी बताइए जो फ्रेशर बच्चे हैं और जो अभी लिखना प्रारंभ किए हैं, आप सभी कमेंट करके बताइएगा, उसके हिसाब से हम शनिवार को आपको प्रश्न देंगे। जो इस साल मेंस देने वाले हैं, मैं लगातार कहते आ रहा था कि कोरोना से मत डरिए, अफवाहों से बचिए, एग्ज़ाम होने दीजिए। फाइनली अट्ठारह से इक्कीस आप सभी का एग्ज़ाम होगा, तो आपके पास केवल सत्रह दिन बचा हुआ है। आज एक तारीख है, तो सत्रह दिन को छोड़िए, सत्रहवां दिन में आपका एग्ज़ाम है। सिर्फ आपके पास सोलह दिन का समय बचा हुआ है। आप जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, नया पढ़ने का बिल्कुल प्रयास मत कीजिएगा। जो आप शुरू से पढ़ते आ रहे हैं उसको रिवाइज कर लीजिए। जो सब्जेक्ट आप प्रीलिम्स में पढ़े हैं, जिस भी बुक को फॉलो किए होंगे, आप उसका एक बार अध्ययन कर लेंगे। आपके पास बच जाता है सातवां पेपर, समाजशास्त्र, लोक प्रशासन और दर्शन शास्त्र। ये आपके लिए बिल्कुल नया है, तो इसको आप अध्ययन अभी कर लीजिएगा एक हफ्ते में। ये दोनों सब्जेक्ट जो सातवां पेपर है और दर्शन शास्त्र, लोक प्रशासन, समाजशास्त्र, ये दोनों को आप अभी दस तारीख से पहले कंप्लीट कर ही लीजिएगा। केवल यही दो पेपर हैं जहां से नंबर कम होते हैं, और याद रखिएगा आपको क्वालिफाई भी करना है तो न्यूनतम अंक भी लाना है। तो आप अपना रणनीति तैयार कर लीजिएगा कि किस तरह से आप दोनों सब्जेक्ट को पूरा करेंगे। बाकी जितने सब्जेक्ट हैं पांच पेपर में, आप उसका प्रीलिम्स में कहीं ना कहीं अध्ययन करते हैं। देखिए, आपको एक दिन में दो पेपर लिखना है, तो आप लगातार प्रैक्टिस किए होंगे, उम्मीद करता हूँ लिखने का। मास्क लगाने का भी प्रयास कर लीजिए घर में, क्योंकि आपको एग्ज़ाम में तो मास्क लगाकर लिखना है और सावधानी भी बरतनी है, तो अभी से प्रैक्टिस घर में करते रहिए। घबराना नहीं है निश्चित रूप से, और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा, बस तैयारी करते रहिए।
चलिए शुरुआत करते हैं आज का मॉडल आंसर। तो आप सभी को हमारे CGPSC HANDWRITTENNOTES परिवार की तरफ से अभी से ऑल द बेस्ट। अच्छे से अध्ययन कीजिए, कहीं कुछ कमी लगे तो बिल्कुल आप व्हाट्सएप नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर इस साल मेंस दे रहे होंगे और आपको किसी भी टॉपिक का या किसी सब्जेक्ट का नोट्स चाहिए होगा तो आप मेरे को एसएमएस कर दीजिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा मेरा नोट्स दूँ या किसी दूसरे कोचिंग का नोट्स प्रोवाइड करूँ। पूरी कोशिश करूँगा कि आप जो टॉपिक का चाहते हैं उसका आपको प्रोवाइड कर दूँ। लेकिन वही छात्र ना जो एक साल मेंस एग्ज़ाम देंगे, ना कि जो फ्रेशर बच्चे हैं, आप लोगों को पढ़ाया जाएगा और लिखवाया जाएगा। मेंस वाले बच्चों के पास टाइम नहीं है, इसलिए बोल रहा हूँ अगर किसी सब्जेक्ट का आपको ज़रूरत पड़ता है तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिएगा, आपको नोट्स प्रोवाइड करूँगा। और चलिए जी, आप लोग तीन तारीख को मेगा टेस्ट के लिए तैयार रहिएगा, जो सोमवार से लेकर शुक्रवार तक जो प्रश्न पूछे गए थे उसी में से आपको शब्द सीमा के अनुसार प्रश्न देंगे। और क्या बोलते हैं, संडे को आपका प्रीलिम्स का भी एग्ज़ाम है यूपीएससी का, और जो छात्र यूपीएससी एग्ज़ाम प्रीलिम्स देने जा रहे हैं उनको भी हमारे CGPSC HANDWRITTENNOTES परिवार की तरफ से ऑल द बेस्ट है। शनिवार में सब सम्मिलित होइएगा जो हो सकते हैं शामिल। और जो छात्र एग्ज़ाम दोनों नहीं दे रहे हैं, ना यूपीएससी का ना CGPSC mains का, तो आप निश्चित रूप से मेगा टेस्ट में शामिल होइएगा। आपके फीडबैक जो एक हफ्ते में लिखे रहते हैं उसका शब्द सीमा के अनुसार आपको फीडबैक दिया जाएगा। प्रश्न आपको नौ बजे मिल जाएगा, आपके अंक बताए जाएंगे। पिछले बार जैसे ही पचहत्तर अंक के प्रश्न लिए जाएंगे। देखिए एक हफ्ता और चलेगी आपका जनजातीय और छत्तीसगढ़ का जो इतिहास है, उसके बाद दस तारीख के अंदर दूसरा सब्जेक्ट आपका आंसर राइटिंग में शुरुआत कर देंगे। तो जो प्रश्न आपको डाउट लगता होगा आप कमेंट में बता दीजिएगा या डायरेक्ट मेरे को एसएमएस कर दीजिएगा। लेकिन छत्तीसगढ़ का इतिहास का टॉपिक और छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य का होना चाहिए, ना कि भारतीय इतिहास का, नहीं कोई अदर सब्जेक्ट का। अभी दो सब्जेक्ट आपके टेस्ट लिए गए हैं, तो इससे संबंधित कोई टॉपिक छूट गया हो, प्रत्येक टॉपिक का तो लिखवाने का प्रयास किया गया है कि किस तरह से आपको आंसर लिखना था, और जो भी कहीं डाउट रहेगा तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिएगा, निश्चित रूप से उसका रिप्लाई करूंगा। आज का पहला प्रश्न था, बेगार विरोधी आंदोलन को समझाइए। उत्तर देख लीजिए क्या था बेगार विरोधी आंदोलन, देख लीजिए। अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के बाद कंपनी प्रशासन ने सामंती व्यवस्था का संरक्षण एवं संवर्धन किया। राजनांदगांव को एक सामंती राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। महंत घासीदास अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में अंग्रेजों की ओर से रूलिंग चीफ नियुक्त किए गए।
राजनांदगांव नगर बना और गांव में बेगारी बढ़ी। किसान बेगारी से त्रस्त होने लगे। अठारह सौ उन्यासी अस्सी ईस्वी में इस बेगार के खिलाफ सेवता ठाकुर ने अपनी आवाज़ बुलंद की। कंपनी प्रशासन की मदद से उसका विद्रोह कुचल दिया गया। ये आपका पहला प्रश्न था कि बेगार विरोधी आंदोलन को समझाइए। तो क्या है बेगार विरोधी आंदोलन? अठारह ईस्वी की क्रांति के बाद कंपनी प्रशासन ने सामंती व्यवस्था का संरक्षण एवं संवर्धन किया। राजनांदगांव को एक सामंती राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। महंत घासीदास अठारह ईस्वी में अंग्रेजों की ओर से रूलिंग चीफ नियुक्त किए गए। राजनांदगांव नगर बना और गांव में बेगारी बढ़ी। किसान बेगारी से त्रस्त होने लगे। अठारह ईस्वी में इस बेगार के खिलाफ सेवता ठाकुर ने अपनी आवाज़ बुलंद की। कंपनी प्रशासन की मदद से उसका विद्रोह कुचल दिया गया। ये आपका आज का पहला प्रश्न था। मेंस वाले आप लोग जो आपका एग्ज़ाम जो देने जाएंगे तो अच्छे से लैंग्वेज वाले पार्ट को कवर कर लीजिएगा, वहाँ से आपका नंबर स्कोर होगा। इसके अलावा ऐसे में आप गोधन न्याय योजना को तो छोड़िएगा ही मत। इसके अलावा आपके पास नई शिक्षा नीति है, सीईटी है, एनआरए है, इन सभी टॉपिक को अध्ययन कर लीजिएगा। छत्तीसगढ़ से टॉपिक में आपको कुपोषण से संबंधित और इसके निवारण उपाय सरकार के प्रयास, इसको भी आप कवर कर लीजिएगा। पिछले साल नरवा गरवा घुरवा बाड़ी को पूछा जा सकता है, तो इस साल संभावना कम है। उसकी तुलना में आप गोधन न्याय योजना पे फोकस कीजिएगा। तीस शब्द और साठ शब्द के प्रश्न ही आपको आगे ले जाएंगे, तो इसमें पूरी कोशिश रहेगी आपकी और रहनी भी चाहिए कि उसको आप सॉल्व कीजिएगा। जितना आपको पता रहेगा एग्ज़ाम हॉल में छोड़ के तो आना ही नहीं है। तीन घंटा में पूरा लिखिएगा और आंसर शीट भर के आइएगा। पहले से सचेत करते आ रहा हूँ, आपको तीस शब्दों के में प्रश्न में चार लाइन दिया रहेगा, आपको पूरी चार लाइन भरने का प्रयास नहीं करना है। तीस शब्द के प्रश्न में आप मैक्सिमम पैंतीस शब्द लिखिएगा, क्योंकि आप पूरा चार लाइन भरने के चक्कर में जो पीछे के बड़े प्रश्न रहेंगे उसको छोड़ डालेंगे, क्योंकि आपका टाइम ज़्यादा खपत तीस शब्द और साठ शब्द के प्रश्न में हो जाएंगे। तो उतना ही लिखिएगा जितना शब्द सीमा पूछा गया है, ठीक है ना। दूसरा प्रश्न है, छुई खदान का किसान आंदोलन क्या था? और आप छत्तीसगढ़ का जो छत्तीसगढ़ी भाषा है, पहला पेपर का लैंग्वेज का, छत्तीसगढ़ी भाषा को तो पढ़ ही लीजिएगा। आपका पचास नंबर में पचास दिलाने वाला एकमात्र सब्जेक्ट है छत्तीसगढ़ी भाषा, क्योंकि वहाँ से आपको डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा, कहीं कुछ दिमाग नहीं लगाना है, ऑब्जेक्टिव टाइप से आपको वहाँ प्रश्न रहेगा, केवल आपको भरना रहेगा। छुई खदान का किसान आंदोलन क्या था?
यह आंदोलन दीवान साहब की शोषण नीति के खिलाफ था, जिसका नेतृत्व कांग्रेस नेता रामनारायण मिश्र कर रहे थे। सरकार ने इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर अनेक गिरफ्तारियां की, किंतु जनता वहां के तत्कालीन जमींदार का विरोध करते रहे। यह छुई खदान का लगानबंदी एक अहिंसात्मक आंदोलन था, जिसमें कर न पटाओ कहा गया। इसकी तुलना बारदोली सत्याग्रह से की जा सकती है। एक बार और देख लीजिए, दूसरा प्रश्न था छुई खदान का विकास, सॉरी छुई खदान का किसान आंदोलन क्या था? यह आंदोलन दीवान साहब की शोषण नीति के खिलाफ किया गया था, जिसका नेतृत्व कांग्रेसी नेता रामनारायण मिश्र कर रहे थे। सरकार ने इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर अनेक गिरफ्तारियां की, किंतु जनता वहां के तत्कालीन जमींदार का विरोध करते रहे। यह छुई खदान का लगानबंदी एक अहिंसात्मक आंदोलन था, जिसमें कर न पटाओ कहा गया। इसकी तुलना बारदोली सत्याग्रह से की जा सकती है। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न था। तीसरा प्रश्न आपको दिया गया था, डोंडी लोहारा किसान आंदोलन को बताइए। आपको कोई शब्द सीमा नहीं दी गई थी। किसान आंदोलन का संगठित रूप उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में डोंडी लोहारा जमींदारों के किसानों ने प्रारंभ किया। यहाँ के किसान का आंदोलन नेतृत्व नरसिंह प्रसाद अग्रवाल एवं सरयू प्रसाद अग्रवाल ने किया था। प्रीलिम्स का क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे या प्रीलिम्स की कक्षा अटेंड किए होंगे तो वहाँ बताया हूँ कि नरसिंह प्रसाद अग्रवाल और सरयू प्रसाद अग्रवाल दोनों एग्जाम में आंसर लिया गया है डोंडी लोहारा जमींदार वाले में किसान जो आंदोलन है। तो देखिए, पहले नरसिंह प्रसाद अग्रवाल को लिया जाता था वनडे एग्जाम में। CGPSC जो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हुआ था 2019 में, उसमें सरयू प्रसाद अग्रवाल को लिया गया है और उचित आंसर सरयू प्रसाद अग्रवाल ही है। तो आगे से आप लोग भी सरयू प्रसाद अग्रवाल लीजिएगा, आप जो भी बुक पढ़ते होंगे वहाँ सुधार कर लीजिएगा। एक बार और देख लीजिए, किसान आंदोलन का संगठित रूप उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में डोंडी लोहारा जमींदारों के किसानों ने प्रारंभ किया। यहाँ के किसान आंदोलन का नेतृत्व नरसिंह प्रसाद अग्रवाल एवं सरयू प्रसाद अग्रवाल ने किया था। इस समय डोंडी लोहारा जमींदार के दीवान मनीराम पांडे का आतंक चरम सीमा पर था। उनके आतंक एवं नीति से किसानों में असंतोष व्याप्त था।
इस जमींदारी के किसान जंगल से चरी निस्तारी की सुविधाएं जमींदारी की स्थापना के पूर्व से ही प्राप्त करते थे, परंतु अचानक से दीवान ने इन सुविधाओं से किसानों को वंचित कर दिया। इससे किसान बौखला गए। परिणाम स्वरूप किसानों ने अहिंसात्मक रूप से आंदोलन प्रारंभ कर दिए, जो उन्नीस सौ उनतालीस तक चला। ये आपका तीसरा प्रश्न का मॉडल आंसर। चौथा प्रश्न देख लीजिए, आपको केवल राउत नाचा महोत्सव के बारे में पूछा गया था। प्रश्न को अच्छे से पढ़ा कीजिए, पूछा गया था आपको महोत्सव के बारे में और आप उल्लेख किए हैं राउत नाचा के बारे में। तो पहले प्रश्न को समझिए कि पूछ क्या रहा है। आपसे महोत्सव के बारे में पूछा गया था और कल आपको राउत नाचा के बारे में पूछा गया था। तो ये सब प्रश्न को ही विशेष रूप से ध्यान दिया कीजिए। क्या है राउत नाचा महोत्सव? तो छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले के लाल बहादुर शास्त्री मैदान में कार्तिक माह में देव उठनी के समय राउत नाचा महोत्सव आयोजित होता है। याद रखिए, आपको कहीं ये कन्या जो लाल बहादुर शास्त्री मैदान है, यहाँ आपको देवकी नंदन भी मिल सकता है कोई कोई बुक में, लेकिन सुधार कर लीजिएगा। लाल बहादुर शास्त्री मैदान में होता है राउत नाचा महोत्सव। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले के लाल बहादुर शास्त्री मैदान में कार्तिक माह के देव उठनी के समय राउत नाचा महोत्सव आयोजित होता है, जिसका प्रारंभ 1978 में हुआ था। 16 नवंबर 2019 में बयालीसवां क्रम का राउत नाचा महोत्सव पूर्ण हुआ है। ये आपका राउत नाचा महोत्सव था। इसमें और कुछ बढ़ाना लिखना चाहते थे तो आप इसमें लिख सकते थे कि जो यादव समुदाय होते हैं उनके द्वारा अलग से वेशभूषा तैयार की जाती है जो नृत्य प्रस्तुत करते हैं। राउत नाचा महोत्सव में पुरस्कार भी वितरण किया जाता है। इन सभी के बारे में भी आप लिख सकते हैं। तो ये रहा चौथा प्रश्न, राउत नाचा महोत्सव। पांचवा देखिए, चक्रधर महोत्सव को। चक्रधर महोत्सव से आप क्या जानते हैं? ये आज का पांचवा प्रश्न था। क्या है चक्रधर महोत्सव? सभी जानते हैं, रायगढ़ में आयोजित होता है। देख लीजिए, राजा चक्रधर एक कुशल तबला वादक एवं संगीत व नृत्य में भी निपुण थे। उनके प्रयासों और प्रोत्साहन के फलस्वरूप ही यहाँ संगीत तथा नृत्य की नई शैली विकसित हुई। स्वतंत्रता पूर्व से ही गणेशोत्सव के समय यहाँ सांस्कृतिक आयोजन की एक समृद्ध परंपरा विकसित हुई। ये आपको पृष्ठभूमि, जिसने धीरे-धीरे एक बड़े आयोजन का रूप ले लिया। यह आयोजन इतना वृहद था कि राजा चक्रधर जी के देहावसान के बाद उनकी याद में चक्रधर समारोह के नाम से यहाँ के संस्कृत कर्मियों तथा कला साधकों ने वर्ष 1985 से दस दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव की शुरुआत की और जो 2019 में हुआ था वह पैंतीसवां क्रम का पूर्ण हुआ है। 2020 में ऑनलाइन करने की प्रक्रिया की गई थी। ये आपका चक्रधर महोत्सव। राजा चक्रधर एक कुशल तबला वादक एवं संगीत व नृत्य में भी निपुण थे। उनके प्रयासों और प्रोत्साहन के फलस्वरूप ही यहाँ संगीत तथा नृत्य की नई शैली विकसित हुई। स्वतंत्रता पूर्व से ही गणेशोत्सव के समय यहाँ सांस्कृतिक आयोजन की एक समृद्ध परंपरा विकसित हुई, जिसने धीरे धीरे एक बड़े आयोजन का रूप ले लिया। यह आयोजन इतना बृहद था कि राजा चक्रधर जी के देहावसान के बाद उनकी याद में चक्रधर समारोह के नाम से यहाँ के संस्कृत कर्मियों तथा कला साधकों ने वर्ष उन्नीस सौ पचासी से दस दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव की शुरुआत की। 2019 में पैंतीसवां क्रम का पूर्ण हुआ है। ये आज का पांचवा प्रश्न का मॉडल आंसर। आज का अंतिम प्रश्न था, लोक मड़ई महोत्सव, मड़ई महोत्सव और फागुन मड़ई महोत्सव कहाँ आयोजित होता है, उसके बारे में बताना था। डायरेक्ट पूछा गया प्रश्न है ये, तो आपको ज़्यादा इसमें उल्लेख करने का ज़रूरत नहीं था। क्या है और कहाँ होता है ये अलग क्वेश्चन है, आपसे केवल पूछा गया है कहाँ आयोजित होता है। तो लोक मड़ई महोत्सव राजनांदगांव में, मड़ई महोत्सव नारायणपुर में, जबकि फागुन मड़ई मेला कोंडागांव में आयोजित होता है। ये रहा आज का छठवां प्रश्न का मॉडल आंसर। इस तरह से आज सत्ताईसवां दिन का मॉडल आंसर जारी हो गया। मेरा नंबर जो नए छात्र हैं नोट डाउन कर लीजिए। कहीं भी आपको कोई डाउट होता है, कोई प्रश्न पूछना है तो आप मेरे को व्हाट्सएप एसएमएस कर दीजिएगा, निश्चित रूप से समय पे उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और Mains answer writting वाले आप लोग लिखते रहिए। मेंस का आज सत्ताईसवां दिन था, ये आपको भविष्य में काम आएगा। कल मेगा टेस्ट, कल नहीं परसों शनिवार को मेगा टेस्ट है, तो आप अभी कमेंट करके बता दीजिएगा, उसके अनुसार से विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों को भी शामिल करेंगे और नए प्रश्न आपको मेगा टेस्ट में देंगे। तो अभी सभी कमेंट करके बता दीजिएगा कितने प्रश्न दें, और जो इस साल मेंस देने वाले हैं अच्छे से दीजिएगा और कोशिश कीजिएगा अब मोबाइल से आप थोड़ा दूर हो जाइए, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सअप सबसे बाहर हो जाइए। पंद्रह दिन की बात है, अच्छे से पढ़िए और तीन दिन चार दिन अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए, उसके बाद अच्छे से मोबाइल चलाते रहिएगा एकदम रिलैक्स होके। लगातार घर में प्रैक्टिस कीजिए, तीन घंटा मास्क लगाने का। ज़रूरी नहीं है कि आप एग्ज़ाम हॉल में मास्क ही लगाए रहेंगे, लेकिन सुरक्षा ज़रूरी है, तो अभी से आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। मिलते हैं कल नई सुबह और नए प्रश्नों के साथ। शुभ रात्रि।